नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं next nine news. Maharashtra में वरिष्ठ नेता अजीत पवार के बगावत करने के बाद अब सियासी भूचाल आ चुका है। जी हां, एनसीपी का साथ छोड़कर अजीत पवार एनडीए में शामिल हुए, उप मुख्यमंत्री बन चुके हैं और अब दावा कर रहे हैं कि एनसीपी उनकी है। लेकिन शरद पवार का कहना साफ तौर पर रहा है कि ये तो जनता ही बताएगी आखिरकार एनसीपी किसकी है। इसी बीच देखा जाए तो शिवसेना ने एक बेहद बड़ा ऐलान कर दिया है। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं next nine news. दरअसल आपको बता दें कि अब शिवसेना यूबीटी से सांसद sanjay raut ने डंके की चोट पर अपनी बात रखी है। जो मसला देखने को मिल रहा है राजस्थान में कि अजीत पवार उप मुख्यमंत्री बन चुके हैं, एनडीए में जाकर चालीस समर्थकों का समर्थन पाया, आठ मंत्रियों को मंत्री पद की शपथ ग्रहण कराई गई है और शरद पवार ने यहां पर उन आठ मंत्रियों की अयोग्यता के मामले में याचिका भी दायर कर दी है। आज अजीत पवार खेमे और शरद पवार खेमे की तरफ से शक्ति प्रदर्शन किया जाएगा और दोनों ही गुट के विधायकों की तरफ से व्हिप भी जारी कर दिया गया है। ऐसे में देखा जाए तो जहां एक तरफ ग्यारह बजे शुरू हुई है अजीत पवार के आवास पर बैठक, तो वहीं शरद पवार भी आज दोपहर को बैठक करने जा रहे हैं विधायकों के साथ। इसी बीच यहां पर sanjay raut ने बड़ा ऐलान किया है, क्या कुछ कहा है सुनिए जरा।
बुलाई थी, मीटिंग में क्या कुछ डिस्कस किया?
देखिए, आज मीटिंग हमारी जो है उद्धव ठाकरे साहब की लीडरशिप में मीटिंग हो गई, पार्टी चीफ, जिसमें हम सभी शिवसेना के नेता थे, हमारे विधायक थे, हमारे एमपीज थे। और जो महाराष्ट्र में और पूरे देश में जो उथल पुथल चल रही है, उसको तोड़ो, उसको फोड़ो, उसको खरीद लो, ये जो राजनीति बीजेपी की चल रही है उसके ऊपर चर्चा हुई। महाराष्ट्र में उसका क्या परिणाम होगा उसका ऊपर चर्चा हुई और इस संकट और संघर्ष से हमको कैसे आगे जाना है उस बारे में मार्गदर्शन हुआ। लोकसभा चुनाव के बारे में चर्चा हुई, यूसीसी के बारे में चर्चा हुई। माननीय उद्धव ठाकरे जी का जो महाराष्ट्र में एक बहुत बड़ा एक हम राज्यव्यापी एक दौरा यानी टूर हम बना रहे, उस बारे में चर्चा हुई। चाहे कांग्रेस हो, चाहे एनसीपी, चाहे शिवसेना, हर संकट में, हर संकट के घड़ी में ये तीनों पार्टी महाविकास आघाड़ी के बैनर में एक साथ है।
महाविकास अघाड़ी की अगली मीटिंग कब हम लोग देख पाएंगे, क्योंकि शरद पवार अकेले पड़ गए हैं, आप सरकार में नहीं है।
शरद पवार अकेले नहीं पड़ गए, हम उनके साथ हैं और वो मजबूत है। पवार साहब को मैं बहुत सालों से जानता हूँ, पहचानता हूँ। शरद पवार साहब ये बाला साहब ठाकरे जैसे ही है, अभी कभी भी अपने आप को अकेले महसूस नहीं करते।
सर, बीजेपी के लोग इसको मास्टर स्ट्रोक कह रहे हैं। पहले उन्होंने शिवसेना में दरार लाई।
मास्टर स्ट्रोक क्या होता है, जिसके हाथ में ईडी सीबीआई जैसी एजेंसी हो, यानी जिसने अंपायर को ही फोड़ दिया है, तो मास्टर स्ट्रोक दो हज़ार चौबीस में हम भी मारेंगे ना। दो घंटे दीजिए, स्ट्रोक पर स्ट्रोक बैठेंगे, हमारे हाथ में दीजिए ये एजेंसी ना दो घंटे के लिए।
सर बीजेपी के लोग एक चीज और कह रहे हैं कि एनसीपी चूंकि पूरी की पूरी एनसीपी उनके साथ आ गई है सरकार में, तो अब mva बचा ही कहाँ है, एनसीपी एनसीपी नहीं है तो।
बात ऐसी है, जब शिवसेना के कुछ विधायक टूटे थे तब भी यही कहा था, अब ये कहेंगे। भारतीय जनता पार्टी के बोलने और कहने से कोई राजनीति चलती है क्या? पता चलेगा ना।
mva को रेस।
सर, प्रफुल्ल पटेल ने यह दावा किया है कि जिस वक्त महाविकास आघाड़ी की सरकार गिरी थी उसी वक्त चौवन में से इक्यावन विधायक बीजेपी के साथ शामिल होने के लिए तैयार थे, लेकिन लीडरशिप जो है उस वक्त फैसला नहीं ले पाया था, इस कारण ये देरी हुई, नहीं तो ये पहले हो जाता।
मैं उसके ऊपर कोई टिप्पणी नहीं करूंगा, वो उनका पार्टी का एक अंदरूनी मामला है, मैं बात नहीं करूंगा।
राउत साहब, शिवसेना शिवसेना यूबीटी पार्टी महाविकास आघाड़ी में ही रहेगी या कुछ अलग?
अजीत पवार के आने के बाद eknath shinde की ताकत कम हुई है सर।
महाविकास आघाड़ी में ही रहेगी, हम सभी चुनाव एक साथ लड़ेंगे, ये तय हुआ है।
अजीत पवार के साथ आने से क्या eknath shinde की बार्गेनिंग पावर, उनकी शक्ति कम हुई है?
उनकी बार्गेनिंग पावर कभी नहीं थी। जो गुलाम होता है, गुलामों की कभी बार्गेनिंग पावर नहीं होती।
सर एक आखिरी सवाल ले लीजिए, यूसीसी पर आप लोगों का क्या रहेगा अपकमिंग मानसून सेशन में?
सर सर।
और दूसरा, बीजेपी ये कह रही है mva रेस्ट इन पीस हो गई।
<laughs> बोलने दो ना, चुनाव ले लो, पता चलेगा। बीएमसी का चुनाव ले लो, विधानसभा ले लो, लोकसभा ले लो, हम तैयार है, पता चलेगा कौन कितने।
आपने सुना कि किस तरीके से यहाँ पर अब जो बैनर्स और पोस्टर्स लग रहे हैं, महाविकास अघाड़ी गठबंधन टूटने की कगार पर है और इस बीच sanjay raut का कहना है कि शिवसेना एनसीपी के साथ खड़ी हुई है। देखते हैं क्या वाकई में यहाँ पर uddhva thackeray जिस तरीके से अपने गुट को टूटते हुए देखे हैं, क्या यहाँ पर uddhva thackeray का साथ पाकर sharad pawar एनसीपी को टूटने बिखरने से बचा पाएंगे या फिर नहीं। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए next nine news.